Congress के 101 वचन, ये तस्वीर देखिए आप, मध्य प्रदेश की सत्ता, क्या Congress एक बार फिर बैठ पाएगी इस कुर्सी पर? क्योंकि 101 वचन अब लेके आ गई है Congress जनता के सामने। मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को वोटिंग है और 3 तारीख को यानी 3 दिसंबर को रिजल्ट आ जाएंगे। लेकिन बीते दिन Congress ने वचन पत्र जारी कर दिया और उसमें 101 वादे किए हैं Congress ने। Rahul Gandhi, kamalnath, Congress के सभी नेताओं ने मध्य प्रदेश की जनता से 101 वचन कर दिया है। एक दो नहीं है ये, 101 वचन, और अपने पुराने वादों को भी दोहरा दिया है और एक नया नारा दिया है कि Congress आएगी खुशहाली लाएगी। मध्य प्रदेश में Congress के प्रदेश अध्यक्ष kamalnath का कहना है कि Congress मध्य प्रदेश की जनता को खुशहाल देखना चाहती है और इसलिए उनका नया नारा Congress आएगी खुशहाली लाएगी है। अब 101 वचन तो आ गए, इस 101 वचन में कितने वादे किए गए हैं, क्या इसमें सभी वर्गों को शामिल किया गया है? क्योंकि Congress ने 101 वादों में महिलाओं को, बेरोजगारों को, युवाओं को, बुजुर्गों को, सभी तबके को शामिल करने की पूरी कोशिश की है। आज के इस रिपोर्ट में 101 वचन में क्या खास है Congress ने जो जनता को दिया है, क्या वो वादे हैं, वो हम आपको बताएंगे। सीधा बिना देरी किए सीधे आपको लिए चलते हैं Congress के नए वादे में। किसानों के लिए सबसे पहला, किसानों के लिए Congress ने क्या नए वादे किए हैं? पहला, गेहूं 2600 रुपए प्रति क्विंटल, धान 2500 रुपए प्रति क्विंटल मूल्य पर सरकार देगी। अगर Congress की सरकार मध्य प्रदेश में बनती है तो ये जितने भी दावे Congress ने किए हैं, Congress के आलाकमान ने बताए हैं, Congress के प्रदेश अध्यक्ष ने सामने रखे हैं, वो पूरी करेगी पार्टी, ऐसा कहना है Congress का, अगर सरकार मध्य प्रदेश में Congress की बनती है तो। अब इसमें हमने आपको यह बताया, 5 हॉर्स पावर मुफ्त बिजली मिलेगी किसानों के लिए, किसानों के लिए, देश के अन्नदाताओं के लिए, जो मध्य प्रदेश के अन्नदाता हैं उनके लिए Congress के जो नए वादे हैं उसमें किसानों को क्या फायदा होने वाला है? सरकार अगर Congress की बनती है तो 5 हॉर्स पावर मुफ्त बिजली मिलेगी किसानों को, 10 हॉर्स पावर तक की 50% छूट, यानी अगर 10 हॉर्स पावर तक बिजली के उपयोग करते हैं किसान, उसमें आधी छूट मिलेगी, यानी 50% की छूट मिलेगी। तीसरी, किसान फ्रेंडली ऐप उपलब्ध कराए जाएंगे MP में सरकार के द्वारा अगर Congress की सरकार बनती है तो। चौथी, नंदनी गोधन योजना प्रारंभ की जाएगी और ये योजना Congress की जारी थी, वो अब बंद कर दी गई BJP की जब से सरकार आई, वापस से इस योजना को Congress शुरू करेगी। और 2 रुपए प्रति किलो की दर से गोबर खरीदेंगे, ये भी सरकार ने, ये Congress ने कहा है सरकार बनने पर ये वादे हैं कि अगर Congress की सरकार मध्य प्रदेश में बनती है तो जितने भी वादे हम आपको बता रहे हैं, इसमें हम सभी वर्गों को हमने आपके सामने हम लेकर आए, जो भी जिन भी वर्गों को Congress ने शामिल किया है अपने वचन पत्र में 101 वादों में, उनमें हम आपको बता रहे हैं। तो किसानों के लिए में नंदनी गोधन योजना प्रारंभ करेगी Congress, सरकार बनती है तो 2 रुपए प्रति किलो की दर से गोबर खरीदेंगे। चौथी, 1000 गौशालाओं को फिर से शुरू करेगी Congress की सरकार आते ही। आगे बढ़ते हैं, गोग्रास अनुदान बढ़ाएंगे।
सहकारी माध्यम से दूध खरीदी पर पांच रुपए प्रति लीटर बोनस मिलेगा किसानों को। मछुआरों, कृषकों को मत्स्य का अधिकार होगा। किसानों के लिए ये फायदेमंद है। ये दावे कितने, ये सामने हम आपको बता रहे हैं। सहकारी संस्थाओं में 50% महिलाओं को आरक्षण देगी। किसानों के लिए में जो किसान महिलाएं होंगी, सहकारी संस्थाओं में उन्हें 50% की आरक्षण दी जाएगी। खेतिहर श्रमिकों को फसल रक्षक का नाम और किट मिलेगा। सरकार किट भी देगी उन किसानों को और खेतिहर श्रमिकों को फसल रक्षक का नाम दिया जाएगा और साथ ही साथ उन्हें प्रशिक्षण देकर उन्हें प्रशिक्षित किया जाएगा और फिर किट दिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। सिंचाई और प्रदेश की नदियां, ये इससे पहले Congress ने किसानों के लिए वादे किए थे। अब सिंचाई और प्रदेश की नदियां पर क्या ध्यान देगी Congress की सरकार अगर बनती है तो? सिंचाई क्षमता बढ़ाएंगे, समितियों के चुनाव कराएंगे, ये Congress की सरकार कराएगी। सरकार बनते ही ताप्ती, तमस, बेतवा नदी विकास प्राधिकरण गठित करेंगे। ये सारी नदियां मध्य प्रदेश में बहती हैं और इनके लिए एक प्राधिकरण गठित की जाएगी Congress की सरकार के द्वारा। लुप्त नदियों के संरक्षण के लिए भागीरथ नदी संरक्षण कार्यक्रम प्रारंभ किया जाएगा। यह भी Congress ने वादा किया है अपने मैनिफेस्टो में, अपने वचन पत्र में। मां नर्मदा संरक्षण अधिनियम भी बनाएंगे MP में। नर्मदा परिक्रमा परिषद का गठन होगा। नर्मदा परिक्रमा यात्रा को भी प्रारंभ किया जाएगा। मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी की एक अलग ही पहचान है, एक अलग ही आस्था है उनमें, और नर्मदा परिक्रमा यात्रा प्रारंभ कराएगी Congress की सरकार अगर बनती है मध्य प्रदेश में इस बार के विधानसभा चुनाव में, तो ये वादे पूरे किए जाएंगे, ऐसा कहना है Congress का। ये वादे हैं। आगे बढ़ते हैं। अब युवाओं के लिए बात, सबसे बड़ा वर्ग और सबसे महत्वपूर्ण वर्ग युवाओं के लिए Congress क्या करेगी अगर सरकार में आती है तो? सरकारी भर्ती का कानून बनाएंगे, Congress का कहना है। 2 लाख सरकारी पद भरेंगे प्रदेश के अंदर। प्रत्येक ग्राम पंचायत में 2 से 4 नए पद निर्मित कर भरेंगे। प्रदेश के युवाओं को सरकारी नौकरी में प्राथमिकता दी जाएगी, यानी जो मध्य प्रदेश के युवा होंगे उन्हें सरकारी नौकरी में प्राथमिकता दी जाएगी। प्रतियोगी परीक्षा शुल्क में 100% की छूट, यह भी Congress ने दावा कर दिया है युवाओं के लिए कि जो भी वो प्रतियोगी परीक्षा देते हैं, जिसमें फॉर्म को भरते हैं, उसमें 100% छूट, यानी बिल्कुल मुफ्त 100% तक की छूट मिल गई। पिछले 18 सालों से लंबित भर्तियां भरी जाएंगी। जो पिछले 18 साल से मध्य प्रदेश में सरकारी नौकरियां जो लंबित हैं, जो पद लंबित हैं, उनको भरा जाएगा। Congress ने यह भी दावा किया है। आगे बढ़ते हैं। जरूरतमंद शिक्षित बेरोजगार युवाओं को 1500 से 3000 रुपए प्रति माह आर्थिक मदद 2 साल के लिए देगी Congress की सरकार। भोपाल में प्रोफेशनल हब बनाएंगे। भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है और वहां पर प्रोफेशनल हब बनाएगी Congress की सरकार बनते ही। MP में डिजिटल यूनिवर्सिटी शुरू करेंगे। उच्च शिक्षा, चिकित्सा शिक्षा, तकनीकी शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करेगी Congress की सरकार, ऐसा कहना है। छात्र संघ के नियमित चुनाव भी कराए जाएंगे, यह भी Congress ने दावा कर दिया है अपनी वचन पत्र में। 101 दावों में यह भी शामिल कि छात्र संघ के नियमित चुनाव भी युवाओं के लिए कराए जाएंगे। प्रदेश के युवा खिलाड़ियों के लिए पदक लाओ छात्रवृत्ति पाओ योजना का आरंभ किया जाएगा, यानी पदक लाओ छात्रवृत्ति योजना जब आप पदक लाएंगे, कुछ ऐसा प्रदेश का नाम रोशन करेंगे, देश का नाम रोशन करेंगे, तो Congress उनके लिए छात्रवृत्ति पाओ योजना भी आरंभ कर रही है। सरकार अगर बनती है तो ये योजना प्रारंभ करेगी, ऐसा मध्य प्रदेश में कहना है Congress के नेताओं का, और ये Congress के मैनिफेस्टो में शामिल है। युवाओं की बात हमने की, अब चलते हैं महिलाओं की ओर। महिलाओं के लिए Congress क्या करेगी अगर सरकार बनती है तो? बेटियों के विवाह की नई योजना प्रारंभ की जाएगी, जिसमें एक लाख एक हजार की सहायता उन महिलाओं को दी जाएगी। एक लाख एक हजार की सहायता Congress करेगी उन महिलाओं के लिए प्रदेश में सरकार बनती है तो। महिलाओं के स्टार्टअप के लिए रुपए 25 लाख तक का ऋण, जिस पर 3% ब्याज दर, 3% तक का लोन होगा और उसके लिए 25 लाख तक का ऋण मिलेगा महिलाओं को स्टार्टअप के लिए मध्य प्रदेश में MP की महिलाओं को। आवासहीन ग्रामीण महिलाओं को आवास मिलेगा। आजीविका के लिए 5000 वर्ग फुट का भूखंड दिया जाएगा। महानगरीय बस सेवा में परिवहन निःशुल्क पास उपलब्ध, यानी जो सरकारी बसेज होंगी उसमें महिलाओं को मुफ्त में निःशुल्क पास दिया जाएगा कि आप उस पर ट्रेवल कर सकते हैं। यह कर्नाटक में भी हो चुका है, मध्य प्रदेश में लागू करने की बात Congress कह रही है अगर सरकार बनती है तो, क्योंकि कर्नाटक में भी हाल फिलहाल में सरकार बनी है, सिद्धारमैया के नेतृत्व नेतृत्व में वहां पर Congress की सरकार चल रही है और वहां पर महिलाओं को मुफ्त में फ्री बस सेवा दी गई है और वही फ्री बस सेवा सरकारी में सरकारी परिवहन योजना के अंतर्गत निःशुल्क पास महिलाओं को उपलब्ध कराएगी Congress की सरकार। आगे बढ़ते हैं, महिलाओं के लिए में आंगनबाड़ी सहायिका और कार्यकर्ताओं को नियमित करने के लिए नियम है। आशा उषा कार्यकर्ताओं के लिए मैदानी स्वास्थ्य कर्मियों का नया कैडर बनाकर उन्हें सेवा से जोड़ा जाएगा। मेरी बेटियां रानी योजना प्रारंभ किया जाएगा Congress के द्वारा। 2,51,000 की राशि उनके जन्म से लेके उनकी शादी तक Congress की सरकार देगी मध्य प्रदेश में। ये बड़े बड़े वादे चुनाव में लगातार हर एक राजनीतिक दल करते हैं, लेकिन ये 101 वचनों में ये भी शामिल है, मेरी बिटिया रानी योजना प्रारंभ मध्य प्रदेश में Congress करेगी महिलाओं के लिए, जिसमें 2,51,000 की राशि महिलाओं के यानी कि बच्चियों के जन्म से लेकर बेटियों की शादी तक Congress की सरकार देगी अगर सरकार बनती है तो इस मैनिफेस्टो के अंतर्गत। आगे बढ़ते हैं, स्वास्थ्य के लिए बात करते हैं। स्वास्थ्य के क्षेत्र में मध्य प्रदेश में अगर सरकार Congress की बनती है तो क्या करेगी? स्वास्थ्य का अधिकार कानून बनाएंगे, प्रदेशवासियों के लिए वरदान स्वास्थ्य बीमा योजना प्रारंभ करेंगे, जिसमें परिवार सहित 25 लाख तक का स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा उनको, MP की परिवारों को, जिसमें 10 लाख का दुर्घटना बीमा भी शामिल। अगर कोई दुर्घटना होती है उसमें सरकार 10 लाख का बीमा देगी आपको, Congress की ऐसा कहना है वादों में। जनसेवक, सरकारी कर्मी और अधिकारी पेंशनर्स के लिए क्या कुछ करेगी Congress की सरकार? कर्मचारी अधिकारियों का बीमा कराएंगे, कर्मचारियों की रुकी हुई पदोन्नति जो पदोन्नति है उनको प्रारंभ किया जाएगा। कर्मचारियों को 4 चरण में समयान वेतन नाम भी दिया जाएगा, यानी 4 फेज में उन्हें वेतनमान दिया जाएगा, Congress की ओर से ऐसा कहना है सरकार बनने के बाद। आउटसोर्स एवं संविदा कर्मी के लिए क्या करेगी Congress की सरकार? आउटसोर्स, संविदा और अन्य के लिए पहली कैबिनेट में प्रस्ताव लाएंगे। ये Congress ने एक बड़ा वादा कर दिया है कि पहली कैबिनेट अगर सरकार मध्य प्रदेश में Congress की बनती है तो जब उनकी पहली बैठक होगी कैबिनेट की, उसमें आउटसोर्स और संविदा अन्य के लिए पहली कैबिनेट बैठक में प्रस्ताव लाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, भूतपूर्व सैनिक और अर्धसैनिक के लिए क्या करेगी सरकार? भूतपूर्व सैनिकों को सेवा में आरक्षण का लाभ मिलेगा, यानी रिजर्वेशन दिया जाएगा भूतपूर्व सैनिकों को जो सेना में जा चुके हैं MP की ओर से।
खनिज के लिए क्या करेंगे? रेत आवंटन की नई नीति बनाएंगे, साथ ही साथ रेत घोटाले की जांच भी करेंगे। यहां पर घोटाले की बात कर दी है Congress ने। अगर जो भी जैसा कहना है, Congress लगातार ये आरोप लगाती रही है BJP की सरकार पर, शिवराज की सरकार पर कि मध्य प्रदेश में उनके नेतृत्व में सिर्फ घोटाला हुआ, उसकी जांच की जाएगी। ये मध्य प्रदेश में सरकार कह रही है कि जैसे ही सरकार बनेगी रेत घोटाले की जांच भी करेंगे। आगे बढ़ते हैं, श्रमिकों के लिए, मजदूरों के लिए क्या करेंगे Congress की सरकार? तो श्रमिकों के सम्मान में एक मई को सार्वजनिक अवकाश घोषित किया जाएगा। एक मई मजदूर दिवस होता है, लेबर डे है, और उस दिन सार्वजनिक अवकाश घोषित कर दिया जाएगा सरकार की ओर से, अगर मध्य प्रदेश में Congress की सरकार आती है तो। पैंसठ साल से ज्यादा आयु के श्रमिकों को बारह सौ रुपए प्रति माह सम्मान निधि दी जाएगी Congress की ओर से। सभी श्रमिकों के लिए नया सवेरा योजना फिर से लागू किया जाएगा, क्योंकि ये योजना शुरुआत में हो चुकी थी, उसे बंद कर दिया गया, वापस से Congress उसे चालू करेगी। साफ पानी का अधिकार, स्वच्छ जल का अधिकार का कानून बनाएगी Congress. साथ ही साथ हर घर को पेयजल यानी पीने का जो पानी है उस योजना का उपलब्ध कराया जाएगा। उस योजना का लाभ Congress की जो सरकार है वो मध्य प्रदेश की जनता को देगी, यानी हर घर में साफ पानी पहुंचे। आगे बढ़ते हैं, विज्ञान सूचना प्रौद्योगिकी के लिए Congress क्या करेगी? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का शोध केंद्र स्थापित करेगी Congress की सरकार। ये बड़ा वादा एक और है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का शोध केंद्र स्थापित करेगी अगर सरकार वहां पर बनती है तो। सामाजिक न्याय के लिए सामाजिक सुरक्षा पेंशन 600 से बढ़ाकर 1200 रुपए, सीधा डबल कर दिया जाएगा। 600 से बढ़ाकर 1200 रुपए Congress की सरकार कर देगी। बहु दिव्यांगजनों को 2000 रुपए मासिक पेंशन प्रति माह मिलेगा। साथ ही साथ गरीबों के लिए आटा, दाल, तेल और चीनी का देवभोग किट प्रदान किया जाएगा। एक किट दिया जाएगा जिसमें जो जरूरत के खाने के जो सामान है, जैसे दाल, चावल, आटा है, ये उन्हें दिया जाएगा Congress की सरकार की ओर से। गरीबी रेखा का नया सर्वे भी कराया जाएगा, एक नया सर्वे होगा। सर्वे आजकल कुछ ज्यादा हो रहा है क्योंकि चुनावी माहौल है, अभी हाल फिलहाल में बिहार में जातीय जनगणना भी हुई है, सर्वे लगातार हुए हैं। तो एक गरीबी रेखा का नया सर्वे Congress की सरकार बनती है तो Congress करवाएगी मध्य प्रदेश में। पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति एवं जनजाति समान अवसर आयोग गठित करी जाएगी। सबके लिए समान अवसर आयोग गठित होगा Congress की सरकार के द्वारा। बैकलॉग के पद को भरेंगे, साथ ही साथ इन वर्गों के आर्थिक और सामाजिक उत्थान की दिशा में काम किया जाएगा। छात्रवृत्ति का अधिकार अधिनियम बनाएंगे। अनुसूचित जाति जनजाति उपयोजना को अधिनियम का रूप भी देगी Congress की सरकार। ग्रामीण विकास के लिए चलते हैं, त्रिस्तरीय पंचायती राज मूल रूप से लागू करेंगे। सरपंचों को अधिकार मिलेगा। जो मध्य प्रदेश में जो सरपंच हैं, जो गांव में जो प्रमुख होते हैं, उनको सरपंचों का अधिकार दिया जाएगा, सरकार देगी। नगरीय निकायों की तरह जिला एवं जनपद पंचायतों में एल्डरमैन, एल्डरमैन जो है उनकी नियुक्ति की जाएगी Congress की ओर से नगर निकायों की तरह। आवास का अधिकार, घर के लिए जो छत है वो भी मुहैया कराएगी Congress, ऐसा वो भी दावा कर चुकी है। आवास का अधिकार का कानून बनाएगी। साथ ही साथ ग्रामीण आवास एवं शहरी आवास की राशि को समान किया जाएगा, इसको एक जैसा कर दिया जाएगा। 600 वर्ग फुट तक के आवासीय पट्टों को मुफ्त पंजीयन करेंगे।
साथ ही साथ पुश्तैनी मकानों का मालिकाना हक भी देंगे और आवासीय पट्टेधारियों की रजिस्ट्री मुफ्त में कराई जाएगी। तो ये निःशुल्क वादे कुछ ज्यादा है Congress के, Congress की ओर से कुछ कुछ वर्गों में। अब बात करते हैं अर्थव्यवस्था का सुदृढ़ीकरण है, उसके लिए क्या करेगी Congress? न्यूनतम आय की गारंटी का अधिकार लाएंगे। साथ ही साथ करों का युक्ति, जो युक्तिकरण है वो भी किया जाएगा Congress की ओर से। राज्य की पांच वर्षीय योजना प्रारंभ की जाएगी। पांच साल में जो सरकार होगी उसमें इन योजना का लाभ अर्थव्यवस्था का सुदृढ़, जो सुदृढ़ीकरण है उसके लिए किया जाएगा। एकीकृत ग्रामीण और शहरी विकास की नवधारणा के साथ आगे बढ़ा जाएगा। वित्तीय अनुशासन कायम करेंगे। आगे बढ़ते हैं, अपराध मुक्त प्रदेश यानी क्राइम पे फोकस है। अगर सरकार मध्य प्रदेश में आती है Congress की तो क्राइम कंट्रोल किया जाएगा MP में, ऐसा Congress का कहना है। अपराध मुक्त कर दिया जाएगा MP को। इसके लिए प्रदेश में संवेदनशील जवाबदेही और पारदर्शी व्यवस्था Congress लागू करेगी। शुद्ध के लिए युद्ध अभियान, ये एक नया अभियान है Congress ने जो अपने मैनिफेस्टो में दिया है, सौ वचनों में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान चलाएंगे MP में Congress की सरकार। माफियाओं के विरुद्ध अभियान चलाया जाएगा और साथ ही साथ यातायात चेकिंग की व्यवस्था में सुधार करेंगे। जो ट्रैफिक की जो नियम है उनको भी पालन कराया जाएगा सरकार की ओर से। आगे बढ़ते परिवहन की बात करते हैं। ग्रामीण परिवहन विकास के लिए चार क्षेत्रीय कंपनियां पीपीपी मॉडल पर काम करेगी। ये एक पीपीपी मॉडल है जिस पर ग्रामीण परिवहन विकास के लिए चार क्षेत्रीय कंपनियां काम करेंगी। साथ ही साथ स्क्रैप की नीति बनाएगी Congress और आरटीओ बैरियर की व्यवस्था सुदृढ़ करेंगे। आगे बढ़ते हैं, नशा मुक्त प्रदेश यानी प्रदेश को मादक मुक्त प्रदेश बनाने की ओर कदम उठाएगी Congress. यानी नशा मुक्त करने की भी पहल मध्य प्रदेश में Congress की रहेगी कि लोग नशे से दूर रहे, रहना भी चाहिए और ऐसा नशा मुक्त प्रदेश बनाने का संकल्प MP में Congress कर रही है। आगे बढ़ते हैं, पत्रकारों के लिए क्या है? पत्रकारों की सम्मान निधि राशि बढ़ाकर पच्चीस हजार कर दी जाएगी मध्य प्रदेश में। पत्रकारों का मुफ्त स्वास्थ्य बीमा उनके परिवार के सहित लागू कराया जाएगा, यानी उनके परिवार वालों को भी इसमें ऐड किया गया है। साथ ही साथ पत्रकार परामर्श समिति का गठन होगा। पत्रकारों के लिए महानगरों में न्यू सिटी का निर्माण किया जाएगा और समाचार पत्रों, पत्रिकाओं, डिजिटल समाचार पत्र और चैनल, उनके लिए जो विज्ञापन होते हैं, एड्स होते हैं, उनके लिए नए नियम लागू किए जाएंगे। आस्था और विश्वास की बात कर लेते हैं। आजकल Congress भी लगातार, वो तस्वीरें आप देख रहे होंगे, kamalnath की मंदिरों में जाना, सब कुछ चल रहा है दोनों तरफ से, BJP और Congress. आस्था और विश्वास के लिए Congress क्या करेगी? तो श्रीराम वन गमन पथ का निर्माण शीघ्र पूर्ण कराएंगे। साथ ही साथ सीता माता मंदिर जो श्रीलंका की योजना को पुनः मध्य प्रदेश में प्रारंभ किया जाएगा। खुशहाली मिशन के तहत मध्य प्रदेश के खुशहाली मिशन के लिए खुशहाली मिशन प्रारंभ किया जाएगा। इसके साथ अब मैं आपको बता दूं, इन वादों को भी दोहराया गया। ये वो वादे हैं जो Congress दोहरा चुकी है, इससे पहले कर चुकी है चुनाव में। इन वादों को भी kamalnath ने दोहराया था कल मैनिफेस्टो में, जिसमें जय किसान कृषि ऋण माफी योजना को निरंतर जारी रखेंगे, किसानों को दो लाख तक का कर्ज माफ कर दिया जाएगा। साथ ही साथ महिलाओं को प्रतिमाह पंद्रह सौ रुपए नारी सम्मान निधि के रूप में दिया जाएगा Congress में सरकार के द्वारा। घरेलू गैस सिलेंडर पांच सौ रुपए में कर देंगे। अभी राजस्थान में बात चल रही थी, कर्नाटक में बात चल रही थी, अब मध्य प्रदेश में भी करने की बात Congress कर रही है। इंदिरा गृह ज्योति योजना के अंतर्गत 100 यूनिट माफ और 200 पर हाफ, यानी 100 यूनिट बिजली माफ कर दी जाएगी और साथ ही साथ अगर 200 यूनिट है तो उसे हाफ लिया जाएगा। आगे बढ़ते पुरानी पेंशन योजना यानी ओपीएस, ओल्ड पेंशन स्कीम 2005 को शुरू कर दिया जाएगा MP में आते के साथ। आपने देखा होगा priyanka gandhi हो या Rahul Gandhi, जब भी हिमाचल हो या कर्नाटक या कई राज्यों में उन्होंने दौरा किया है जिसमें old pension scheme, new pension scheme नहीं, ओल्ड पेंशन स्कीम को उन लोगों ने लागू करने का की बात लगातार की है। तो यानी MP में सरकार बनती है तो ओल्ड पेंशन स्कीम लागू कर दी जाएगी। किसानों को सिंचाई के लिए पांच हॉर्स पावर का बिजली मुफ्त किया जाएगा और जैसे कि हमने पहले बताया अगर टेन होते हैं तो हाफ कर दिया जाएगा। किसानों के बकाया विद्युत देयक माफ करेंगे, उनके जो कर्ज हैं उनको भी माफ किया जाएगा। किसान आंदोलन और विद्युत संबंधी झूठे और निराधार प्रकरणों को वापस लिया जाएगा और साथ ही साथ बहु दिव्यांगजनों की पेंशन की राशि को बढ़ाकर दो हजार रुपए प्रति माह कर देंगे Congress की सरकार। जातीय जनगणना कराएँगे, ये मेन पॉइंट है। जातीय जनगणना की बात पूरे देश में भी विपक्ष उठा रहा है। बिहार में जातीय जनगणना हुई, मध्य प्रदेश में भी जातीय जनगणना की बात Congress कर रही है। तो MP में अगर Congress की सरकार बन गई तो वहाँ पर भी कास्ट सेंसस होगा, यानी जातीय जनगणना कराई जाएगी। शासकीय सेवाओं और योजनाओं में ओबीसी को 27 प्रतिशत का रिजर्वेशन, 27 प्रतिशत आरक्षण मिलेगा। संत शिरोमणि रविदास के नाम पर कौशल उन्नयन विश्वविद्यालय सागर में स्थापित किया जाएगा। और साथ ही साथ तेंदुपत्ता की मजदूरी की दर चार हजार रुपए प्रति माह मानक बोरा वो कर देंगे Congress की सरकार। सरकारी स्कूलों के बच्चों को आय एक से आठवीं तक पांच सौ रुपए प्रति माह, साथ ही साथ नौ से दस के लिए हजार रुपए प्रति माह और ग्यारह से बारहवीं के बच्चों को पंद्रह सौ रुपए प्रति माह सरकार देगी। मध्य प्रदेश में स्कूली शिक्षा मुफ्त में कराई जाएगी, सरकारी स्कूलों में बच्चों को मुफ्त में शिक्षा दी जाएगी। सरकार ने यह भी दोहराया है अपनी बातों को Congress के नेताओं ने। आदिवासी जो आदिवासी अधिसूचित क्षेत्रों में Congress के कार्यकाल में बना पैसा एक्ट को लागू करेंगे, यानी कि जो इससे पहले Congress का कार्यकाल वहाँ पर चल रहा था शिवराज के नेतृत्व से पहले, kamalnath के नेतृत्व में, और उनसे पहले Congress का जो चल रहा था उसको वापस से वो लागू कर देंगे। तो ये वो वादे हैं जिनको दोहराया है। बीते दिन ही kamalnath, जो कि Congress के प्रदेश अध्यक्ष हैं और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उन्होंने इन वादों को दोहराया। नए वादे तो किए किए, एक सौ एक वचन दे दिया, लेकिन साथ ही साथ जो पुराने वादे थे उनको भी दोहराया, उन पर भी फोकस किया। यानी कि उन्होंने बताया इशारों इशारों में कि Congress अपने पुराने वादे जो पांच साल पहले के चुनाव में दो हज़ार अठारह में हुई थी उनको भूली नहीं है, उनको भी हमने याद कर रखा है, वो भी उन्होंने मंच पर जनता के सामने रखा है। खैर, ये जो वादे और दावे थे ये Congress ने कर दिए अपने एक सौ एक वचन पत्र में। तो कहीं ना कहीं Congress ने एक सौ एक वचन से अपने विरोधी यानी भारतीय जनता पार्टी को फंसाने का काम किया है। हालाँकि सत्रह नवंबर को मध्य प्रदेश में वोटिंग है और तीन को रिजल्ट्स आएँगे, तब देखना होगा ये वादे और इस तरीके की जो चीजें लगातार हर एक राजनीतिक दल कर रहे हैं वो कहाँ तक इस चीज को लागू पर, लागू कर पाएँगे, क्योंकि ये सारे वादे जो हैं अगर Congress की सरकार बनती है तो ये वादे कर दिए हैं जनता से Congress ने कि हम इसे लागू करेंगे। अब तो ये तीन दिसंबर को पता चलेगा कि ये जो भी वादे हैं वो लागू होंगे या नहीं, क्योंकि जनता डिसाइड करेगी।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।